आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है? Sine six theta plus sine four theta plus sine two theta बराबर है ज़ीरो के देन वैल्यू ऑफ़ थीटा हमें निकालनी है। देखिए हम इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। हम लिख सकते हैं इसको sine six theta plus sine two theta plus sine four theta बराबर किसके होगा ज़ीरो के। तो एक चीज हमें पता है क्या कि sine A plus sine B का फॉर्मूला क्या होता है? Two sine A plus B by two divide into cos A minus B by two, ये हमें पता है। तो इससे हमें क्या पता चल जाएगा कि साइन ये हो बन जाएगा हमारे पास sine six six theta plus sine two theta बन जाएगा हमारे पास sine six theta plus two theta divided by two into cos six theta minus two theta divided by two plus sine four theta बराबर ज़ीरो। तो ये हो जाएगा हमारे पास sine eight theta divided by two, तो ये बन जाएगा टू साइन फोर थीटा। ये क्या बन जाएगा हमारे पास two cos six theta minus two theta हो जाएगा four theta, four theta divided by two बन जाएगा cos two theta plus sine four theta बराबर ज़ीरो। अब इसमें क्या कॉमन आ रहा है? इसमें कॉमन आ रहा है साइन फोर थीटा और two cos two theta plus one बराबर आ रहा है ज़ीरो के। तो यहाँ से हम क्या होगा, साइन फोर थीटा बराबर हो जाएगा किसके, ज़ीरो के, और two cos two theta plus one बराबर हो जाएगा ज़ीरो के, तो कॉस टू थीटा आ जाएगा यहाँ पे माइनस वन बाई टू। तो यहाँ से अगर हम देखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, four theta sine four theta बराबर हो जाएगा एन पाई के, या फिर यहाँ से हमारे पास हो जाएगा फोर थीटा बराबर हो जाएगा एन पाई के, क्योंकि अगर साइन एक्स, ये हमें पता है कैसे, साइन एक्स बराबर होता है अगर ज़ीरो के, तो एक्स की वैल्यू जो आती है वो आती है हमारे पास एन पाई, ये हमें पता है। तो यहाँ से थीटा की वैल्यू आ जाएगी, थीटा की वैल्यू आ जाएगी एन पाई बाय फोर। वैसे ही यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये क्या बनेगा, कॉस टू थीटा बराबर का बनेगा cos two pi by three, तो वैल्यू आ जाएगी माइनस वन बाई टू, तो टू थीटा बराबर हो जाएगा यहाँ से two n pi plus minus two pi by three हो जाएगा ये हमारे पास। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। तो अब अगर हम देखेंगे तो यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, थीटा की वैल्यू आ जाएगी n pi plus minus pi by three हो जाएगी। यहाँ से ये ये हमारे पास कैसे आया, कॉस एक्स बराबर होता है अगर कॉस वाई के, तो यहाँ से एक्स जो बराबर होता है वो होता है हमारे पास two n pi plus minus y ये होता है हमारे पास ये। तो इससे हमारे पास थीटा की दो वैल्यू आ गई, थीटा की दो वैल्यू आ गई जो आई हमारे पास, थीटा की दो वैल्यू आई, एक आई थीटा बराबर एन पाई बाई फोर और एक वैल्यू आई थीटा बराबर n pi plus minus pi by three. तो यहाँ से हमारे पास कौन सा ऑप्शन आ रहा है? ये आ रहा है हमारे पास पहला ऑप्शन, यही हमारा फाइनल आंसर है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।